दोस्तों ओपो ने आज इंडिया में लॉंच कर दिया है ओपो A33 ये फोन आज ही इंडिया में लॉंच हो गया है और आपको पता ही है कि जो A-series के फोन होते हैं ओपो के वो बजेट सेग्मेंट में आते हैं तो ओपो A33 एक बजेट सेग्मेंट में लॉंच हुए सारी डिट के बारे में OPPO A33 की क्या प्राइस है सारी डिटल आपको इस वीडियो में मिलने वाली तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करते हैं OPPO A33 के डिस्पले के बारे में इस फोन में मिल जाती है 6.5 इंच की HD प्लस रेजलूशन वाली डिस्पले जिसका रेजलूशन है 720 x 1600 पिक्सल्स का 90 Hz का स्क्रीन रिफ्रेश रेट मिलने वाला है IPS LCD पैनल की यहां पर आपको डिस्पले मिल जाती है 20 to 9 का एसपेक्ट रेशियो होने वाला है और पंच होल यहां पर आपको इसकी डिस्पले मिलने व इंटर्नल मेमोरी भी मिल जाती है अच्छी बात यह है कि आप इसमें SD कार्ड भी लगा सकते होगर आपको फ्यूचर में स्टोर्स को इंक्रीस करना हुआ तो बात करें अगर ओपरेटिंग सिस्टम की तो ओपो A33 में Android 10 के साथ में Color OS 7.2 out of the box देखने को मिल जाता है अब ज देखने को मिल जाता है बात करें अगर बैटरी की तो ओपो A33 में 5000 इमेच की बैटरी मिलने वाली है और इसके साथ में आपको 18 वार्ट का फास्ट चार्जर भी मिल जाता है अब बात करते हैं दोस्तों ओपो A33 के कुछ connectivity features की तो इस फोन में आपको 4G LTE का सपोर्ट मिलता ह है Wi-Fi Bluetooth 5.0, GPS, USB Type-C port है, Charging Auditor Transfer के लिए और 3.5 mm का headphone jack भी मिल जाता है इसमें आपको fingerprint scanner भी मिलेगा camera setup के बगल में ही अब जानते हैं दोस्तों ओपो A33 के price के बारे में तो ये phone दोस्तों इंडिया में launch हुआ जो इसका base variant है खास करके उसकी price है 11,990 रुपए तो मेरे हिसाब स ये ठीकी ठाक price में इंडिया में launch हुआ है पर आपको बता है भाई उपो है तो थोड़ी सी price तो जाता होगी compare करोगे अगर आप other phone से लेकिन एक हिसाब से ठीकी ठाक price है बहुत जाता तो नहीं है लेकिन आपको जिसका look and fill मिलेगा वो बहुत अच्छा होने वाला है उपो A अगले वीडियो में